ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन नाशी वालू हो जाओ तियार क्योंकि अब आपको भगवान भुरेनात के अश्रवाज से दो मई से आठ मई यानि कि इन साथ दिनों में बहुत बड़ी खु सिर्वास से इन साथ दिनों में आपको अनेक और प्रकार के बड़े-बड़े लाब धनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं के प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जदोस्तों बड़ी खुसकबरियां कौन-कौनसी हैं इसलिए आप लोग हमा लोगों को एक लाइक जरूर करें कमेंट्स बुक्स में जैब भुले नाथ जरूर लिखें और चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाएं चले दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए भगवान भु जिनेहीं मिलता जो 37 भी मानता है कि ग्रहों की दसा ग्रहों की चाल का प्रभाब सीधे जातक पर पड़ता है जातक की जनम्ति तिफी जर्मिस्तान जनम के समय Anasar उसकी कुंडली बंती है जिसमें नौ ग्रहों की दसा का विवरन होता है और उसी केनुसार यह अनुमान लगाया जाता है कि जातक का भविश्य कैसा होगा यदि जातक के कुंडली में किसी प्रकार का ग्रह दोस होता है तो वह उसे प्रभावित करता है हमारे सौर मंडल में नौ ग्रह यानी शूरे, चंद्रमा, मंगल, बुद्ध, गुरु, शुक्र, शनी, राहु वे केतु माने गए हैं। हाला कि राहु वे केतु को विज्ञान के अनुसार ग्रह नहीं माना जाता। लेकिन जोतिस सास्त के अनुसार ये बहुती प्रभावसाली ग्रह हैं। इने चाया ग्रह की संग्या भी दी जाती हैं। इन सभी ग्रहों के गुणूं का समावेस प्रतेक जातक में मिलता है। इसी तरह से हमारे जीवन ग्रह के ऊपर निर्धारित होता है। और जैसे जैसे ग्रह अपनी चाल बदलते हैं। हमारे जीवन में उतार चड़ाव आते और जाते रहते हैं। आज कल के इस समय में हर एक व्यक्ती धन्मान बनना चाता है। और वो इसके लिए बहुत मेहनत करता है। और वो सफल भी हो जाता है। लेकिन कभी कभी किसमत हमारा साथ नहीं देती और लाख कोशिस करने के बाद भी पैसा हमारे हाथ नहीं लगता। आज हम आप से इसी संबंद में कुछ ऐसी बात बताने जा रहे हैं। जिसे जानकर आप हैरानी में पढ़ जाएंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि रासियां हमारे जीवन को बहुत प्रभावित करती हैं। जोतिस सास्तर के अनुसार हर रासी का अलग-अलग महत्व माना जाता है। जिह दोस्तो जोतिस सास्तर के अनुसार ग्रेहों की चाल में अब एक परिवर्तन हुआ है। जिसके प्रभाव से आप लोगों को काफी लाब मिलने के योग बन रहे हैं। जिह दोस्तो आपकी किसमत अब खुलने वाली हैं। जिह दोस्तो आप लोगों को अब अचानक धन प्राप्ती के अनेकों अफसर प्राप्त होंगे। आप लोगों के लिए समय बेहधी अब सुब परिणाम लेकर आने वाला है आप लोगों के जीवन में किसी ऐसे व्यक्ती का आगमन होगा जो कि आपको मुनाफा करा सकता है नोकरी तलास कर रहे लोगों को किसी कमपनी से बहुत अच्छा मौका भी अब मिल सकता है जिहां दोस आपको पेट से संबंदेती भी कुछ परिसानिया हो सकती है थोड़ा सावधान रहें आपके परिवार में सांती बनी हुई रहेगी और परिवार में चल रहे कलेस खत्म हो जाएंगे घर में अब खुसियों का माहुल रहेगा अब आपको किसमत का पूरा साथ मिलने वाला ह या दोस्तों आपको धन लाब प्राप्ति की संभावना है आप लोगों के वैपार और वैवसाय में अब वरद्धी होगी जो लोग नोकरी करते हैं उनको पद में तरक्की मिलेगी जो व्यक्ति विदेश में नोकरी करना चाते हैं उन व्यक्तियों को विदेश में नोकरी प्राप्त होने की भी संभावना बन रही हैं जा दोस्तों आप लोगों की आए में अब व्रद्धी होगी जो लोग व्यपारी हैं उनको व्यपार में ज्यादा मुनाफ़ा होने की भी संभावना अब बनी हुई हैं अब आप अपने सभी कारों को बहुती सफलता पूर्वक पूरा करेंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा जै दोस्तों अब समय आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है आपके मान सम्मान और प्रतिश्ठा में व्रद्धी होगी जिसकी वज़े से समाज में आपकी प्रसंसा की जाएगी साथिसाथ अब आप धन लाब अब हो सकता है आपके घर परिवार में खुस नुवा माहोल बनेगा आपके कारोबार में व्रद्धी होगी समाजिक छित्रों में आपको सफलता प्राप्थ होगी अब आपको अच्छानक से धन लाब प्राप्ति की संभाव ना है साथिसाथ आपको जल्द ही गई मेहनत का फायदा अब आपको प्राप्त होगा आपकी आर्थिक इस्तिती पहले से मजबूत होगी आपके रुके हुए सभी कार्रे बहुत यासानी से और सफलता पूरुबक बनेंगे दोस्तों के साथ मेल जोल भी बड़ेगा आप लोगों को परिवार और जीवन साती का पूरा शेहुग प्राप्त होगा आपकी मदोर्वानी की वजए से आपके रुके हुए सभी कार्रे बहुती सफलता पूरुबक पूरे होंगे आपका भग्याए अब आपका पूरा साथ देगा जिसकी वज़े से आपकी धन संबंदित सभी परिशानिया दूर होंगी और आपके जो भी कार्रे रुके हुए हैं वे सभी कार्रे बहुती सफलता पूर्वक आसानी से पूरे हो जाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा। जी है दोस्तों अब आपको बहुत बड़ा लाब मिलने के योग बन रहे हैं। साती सात कार्रे इस्थल पर भी आप कठिन परस्तितियों में समझदारी से निर्णे लेंगे। जीवन साती की भावनाएं आपके दिल को छू देंगे। बेरोजगार जातकों को रोजगार के अवसर अब प्राप्त होंगे। इनके सभी कार्रे सुचारू और प्रगर्ती से चलने लगेंगे। अचानक धन लाब भी आपको प्राप्त हो सकता है। धन प्राप्ती के नए मार्ग अब आपके लिए खुलेंगे। आप जल्द ही नया वाहन भी खरीद सकते हैं। आर्थिक परिसानियां अब दूर होंगी। निवेस किया हुआ धन में व्रद्धी होगी। कोई गलत फैमी भी अब दूर होने की संभाव ना है। शंतान के लिए यह समय काफी सुब रहेगा। और उनके कार्रे पद्धती में सुधार आएगा। दोस्तों के संग कहीं लंबी यात्रा को भी जाना पड़ सकता है। जिहां दोस्तों अब आप लोग हर छित्र में सफलता प्राप्त करेंगे। और आप दिन दोगनी और रात चोगनी तरक्की करते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। अब आपको वे सारी खुसिया प्राप्त होंगी जिसके आप हकदार हैं जिससे आपका संपूर जीवन बदल जाएगा। जैदोस्तों भगवान भोलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हूँ। सच्चे दिल से कमेंट स्बुक्स में जैद भोलेनात अवस्चे लिखें वीडियो को लाइक और ज्यादा स्चेर करें जैद भोलेनात